आज का प्रेरक प्रसंग, ईश्वर और सुंदर भविश्य, एक मंदिर था उसमें सभी लोग नौकरी पर थे, आर्थी वाला पूजा कराने वाला आदमी, घंटी बजाने वाला भी नौकरी पगार पर, घंटी बजाने वाला आदमी आर्थी के समय, भाव के साथ इतना मस्कूल हो जाता था कि होश में ही नहीं रहता था, व्यक्ती पूरे भक्ती भाव से खुद का काम करता था, मंदिर में आने वाले सभी व्यक्ती भगवान के साथ 7 घंटी बजाने वाले व्यक्ती के भाव के भ करते थे उसकी भी वाह वाह होती थी एक दिन मंदिर का ट्रस्ट बदल गया और नए ट्रस्टी ने ऐसा आदेश जारी किया कि अपने मंदिर में काम करते सब लोग पड़े लिखे होना जरूरी है जो पड़े लिखे नहीं है उन्हें निकाल दिया जाएगा उस घंटी बजान ट्रस्टी ने कहा सुन लो तुम पड़े लिखे नहीं हो इसलिए तुम्हें रखने में नहीं आएगा दूसरे दिन मंदिर में नए लोगों को रखने में आया परन्तु आर्ती में आये लोगों को अब पहले जैसा मजा नहीं आता था घंटी बजाने वाले व्यक्ती की सभ लेने के लिए आया है। इसलिए मैं नहीं आ सकता। वहाँ आये हुए लोगों ने एक उपाय बताया कि मंदिर के बराबर सामने आपके लिए एक दुकान खोल के देते है। वहाँ आपको बैठना है और आरती के समय घंटी बजाने आ जाना फिर कोई नहीं कहेगा तुमको नौकरी की जरूरत है। उस भाई ने मंदिर के सामने दुकान शुरू की और वो इतनी चली की एक दुकान से साथ दुकान और साथ दुकानों से एक फैक्टरी खोली। अब वो आदमी मंधगी गाडी से घंटी बजाने आता था। समय बीटता गया। ये बात पुरानी सी हो गई। मंदिर का ट्रस्टी फिर बदल गया। नए ट्रस्ट को नया मंदिर बनाने के लिए दान की जरूरत थी। मंदिर के नए टर्रस्टी को विचार आया कि सबसे पहले उस फैक्टरी के मालिक से बात करके देखते है। ट्रस्टी मालिक के पास गया, साथ लाग का खर्चा है, फैक्टरी मालिक को बताया, फैक्टरी के मालिक ने कोई सवाल किये बिना एक खाली चेक ट्रस्टी के हाथ में दे दिया और कहा चेक भर लो, ट्रस्टी ने चेक भर कर उस फैक्टरी मालिक को वापस दिया, फैक्टरी म गया और कहा साहिब तुमने अनपढ होकर भी इतनी तरक्की की यदी पड़े लिखे होते तो कहा होते तो वह सेठ हंसते हुए बोला भाइप में पड़ा लिखा होता तो बस मंदर में घंटी ही बजा रहा होता आस्टरिस्क शिक्षा आस्टरिस्क कार्य कोई भी हो परिस्थि की बात है एक गरीब किसान एक गाउ में रहता था उसके पास एक बहुत छोटा सा खेत था जिसमें कुछ सबजियां उगा कर वह अपना वह अपने परिवार का पेट पालता था गरीबी के कारण उसके पास धनकी हमेशा कमी रहती थी वह बहुत इर्शालू स्वभाव का थ इस कारण उसकी अपने अरोसी परोसी वर रिष्टेदारों से बिलकुल नहीं निपती थी किसान की उम्र धलने लगी थी अतह उसे खेत पर काम करने में काफी मुश्किल आती थी खेत जोटने के लिए उसके पास बैल नहीं थे सिचाई के लिए वर्शा पर निर्भर रहना परता था खेत में या आसपास कोई कुवा भी नहीं था जिससे वह अपने खेतों की सिचाई कर सके एक दिन वह अपने खेत से थका हारा लोट रहा था उसे रास्ते में सफेद कपड़ों में सफेद दाड़ी वाला एक बूरा मिला बूरा बोला क्या बात है भाई बहुत द तो तुम क्या करोगे कोट कोट तब मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा मेरी केती का सारा काम बहुत आसान हो जाएगा पर बैल मुझे मिलेगा कहां से किसान बोला मैं आज ही तुम्हें एक बैल दिये देता हूं यह बैल घर ले जाओ और घर जाकर अपने परोसी को मेर बेज देना बुरे ने कहा किसान बोला आप मुझे बैल दे देंगे यह जानकर मुझे बहुत खुशी हुई परंतु आप मेरे पडूसी से क्यों मिलना मैं चाहते हैं खोट बुरा बोला अपने पडूसी से कहना कि वह मेरे पास आकर दो बैल ले जाए नहीं किसान को भीतर एक बैल भी नहीं चाहिए। बूरे ने बैल को अपनी उर्खी इंच लिया और कहा, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारी समस्या क्या है? तुम्हारी समस्या गरीबी नहीं इर्श्या है। तुम्हें जो कुछ मिल रहा है, यदि तुम उसी को देखकर संतुष्ट हो जाते और पडोसियों वर रिष्टेदारों की सुख सुविधा से इर्श्या नहीं करते तो शायद संसार में सबसे ज्यादा सुखी इंसान बन जाते। इतना कहकर बूरा जंगल में ओज़ल हो गया। किसान मनुष्य की इर्शालू प्रवरिती के बारे में सब चने लगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही शांदार वीडियो और लेकर आऊं। आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं जिससे मुझे हौसला मिलें। धन्यबाद जय हिंद जय भारत